नमस्कार, HIND TV में आपका स्वागत है। बिहार में एक बार फिर से राजनीतिक तूफान आने वाला है, लेकिन ये तूफान सत्ताधारी पार्टियों में नहीं है, बल्कि विपक्षी पार्टियों के बीच होने वाला है। ये तूफान से राजद के आधार खिसकने वाले हैं, क्योंकि लालू परिवार के अंदर ही तकरार अब बढ़ते बढ़ते इस स्तर पर आ चुका है कि लालू परिवार बिखरने वाला है, क्योंकि Lalu Yadav एक तरफ बीमार चल रहे हैं तो उनको भी कम से कम ये लग रहा है कि आगे राजनीतिक तरीके से अपना विरासत किसी नेता को सौंपें। किसी नेता मतलब अपने परिवार के ही किसी को सौंपना पड़ेगा। लेकिन स्थितियां इतनी बदली हुई है कि अगर वो अपने एक बेटे के तरफ हाथ बढ़ाते हैं तो दूसरा बेटा हाथ खींच लेता है, और ये स्थिति लालू परिवार के बीच हो चुकी है। Lalu Yadav ने कुछ दिन पहले लगभग ये स्थितियां पैदा कर दी थी कि अब राष्ट्रीय जनता दल का राष्ट्रीय अध्यक्ष Tejashwi Yadav होंगे। ये बात मीडिया के थ्रू राजनीतिक गलियारों तक पहुंचाई गई और इस बात के प्रतिक्रिया का इंतजार किया गया, क्योंकि ये बातें ऐसे ही नहीं उठती है। ये माना जा रहा था कि कार्यकारिणी की बैठक में Tejashwi Yadav को राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाएगा, लेकिन इस बीच राजनीति ने करवट ली और तेज प्रताप यादव खड़े हो गए। तेज प्रताप यादव ने स्पष्ट तौर पर कह दिया कि अभी Lalu Prasad यादव ही राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और आगे जब तक Lalu Prasad यादव रहेंगे या राबड़ी देवी रहेंगी तब तक राष्ट्रीय अध्यक्ष की भूमिका उन्हीं की होगी। Tejashwi Yadav विधानसभा में राजद के नेता हैं, बड़े नेता हैं, उनको चुनाव की जिम्मेदारी भी दी गई है, लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद तेज प्रताप यादव को यह लगता है कि राजद में उनकी भूमिका बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। अब तक Tejashwi Yadav के खिलाफ उन्होंने जितने बयान दिए, पार्टी के अंदर जो भी उनकी एक्टिविटी है वो सारी एक्टिविटी इस कारण है क्योंकि उन्हें लगता है कि अब तक Lalu Yadav की पार्टी में चलती है। राष्ट्रीय अध्यक्ष की भूमिका में होने के कारण Lalu Yadav पूरे राजद को चला रहे हैं और उसमें उनकी हिस्सेदारी भी उतनी ही है जितनी Tejashwi Yadav की है। ये अलग बात है कि Tejashwi Yadav की भूमिका तेज प्रताप से थोड़ी बड़ी होती है और यही स्थिति पैदा हुई और फिर बीमार Lalu Yadav को बयान जारी करना पड़ा कि अभी इसकी कोई प्लानिंग नहीं चल रही है, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalu Yadav ही हैं। दरअसल अगर पिछले कुछ सालों के राजद की राजनीति को देखें तो लालू परिवार में फूट स्पष्ट तौर पर दिखाई पड़ेगा। लालू परिवार में दो धड़ा बन गया है, एक तरफ Tejashwi Yadav हैं तो दूसरी तरफ तेज प्रताप यादव। लेकिन तेज प्रताप यादव अकेले नहीं हैं, तेज प्रताप यादव के साथ मीसा भारती भी हैं और उनके परिवार के दूसरे लोग भी हैं जो भले ही राजनीति में पूरी तरह से सक्रिय नहीं हो, लेकिन कहीं न कहीं पारिवारिक विवादों को सुलझाने में अहम भूमिका निभाते हैं। और दूसरी तरफ इसके अलावा जो राबड़ी देवी हैं वो हमेशा से तेज प्रताप यादव के समर्थन में रही हैं। इस बीच जब राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की बात की गई Tejashwi Yadav को, तब भी उन्होंने बयान जारी करके कहा कि अगर तेज प्रताप यादव के साथ कोई अन्याय होगा तो मसाल लेकर सबसे पहले विरोध में हम ही निकलेंगे। ये राबड़ी देवी बोल रही थी। इसका मतलब है कि तेज प्रताप यादव और Tejashwi Yadav के बीच जो विवाद बिहार में चल रहा है उसमें पारिवारिक स्थिति को देखें तो तेज प्रताप यादव के साथ लालू परिवार के ज़्यादा लोग हैं। यहाँ तक कि परिवार से अभी जिन साधु यादव और सुभाष यादव को अलगाव हो गया है, जो लोग Tejashwi Yadav और तेज प्रताप यादव के बीच के इस विवाद में पड़ नहीं रहे हैं, उसमें भी अगर देखा जाए तो राबड़ी यादव के दोनों भाई तेज प्रताप यादव से ज़्यादा सहानुभूति रखते हैं, क्योंकि Tejashwi Yadav अपनी मनमर्जी ज़्यादा कर रहे हैं और पार्टी में बहुत सारे नेताओं को पहले से ही नाराज करके रखे हुए हैं। Tejashwi Yadav की बात करें तो वो लगभग अखिलेश यादव के रास्ते पे चल रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि जिस तरह अखिलेश यादव ने मुलायम सिंह यादव को पार्टी का पैटर्न बना के पूरी पार्टी पर कब्जा कर लिया और मुलायम सिंह यादव के जितने करीबी नेता थे, जो उनके रिश्तेदार भी थे, उनको साइडलाइन कर दिया। उसी में शिवपाल यादव भी थे, जिनको समाजवादी पार्टी से अलग होना पड़ा। और वही स्थिति बिहार में हो रही है। बिहार में भी Lalu Yadav के दोनों बेटों के बीच के टकराव अब पार्टी के दो धड़ों में बंटने की स्थिति में आ गया है, क्योंकि राजद में Tejashwi Yadav से भी नाराजगी है तो तेज प्रताप यादव से भी नाराजगी है, और तेज प्रताप का भी अच्छा खासा सपोर्ट राजद के पास है। राजद के नेताओं में उनकी भी पैठ है। हालांकि ये बात अलग है कि जब तक Lalu Yadav हैं, तेज प्रताप यादव के पूरे समर्थन में आने की हिम्मत राजद के नेता नहीं दिखा रहे हैं। लेकिन जैसे ही Lalu Yadav का हाथ पूरी तरह से हट जाएगा, उसके बाद स्थितियां बदल सकती है। और अगर कार्यकारिणी की बैठक में कोई बड़ी घोषणा हुई तो ये तय माना जा रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल में बड़ा विद्रोह होगा और तेज प्रताप यादव और मीसा भारती दोनों Tejashwi Yadav के खिलाफ जाकर राजद में एक विस्फोटक स्थिति पैदा कर सकते हैं। और इसलिए Lalu Yadav बार-बार कह रहे हैं कि अभी राजद की कमान उन्हीं के हाथों में है, Tejashwi Yadav को इसकी कमान नहीं सौंपी गई है। और ये सारी स्थितियां इसी ओर इशारा कर रहा है कि Lalu Yadav के परिवार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। जिस तरह से तेज प्रताप यादव राजग यानी एनडीए के खेमे में हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहे हैं, बार-बार कभी उपेंद्र कुशवाहा को अपनी पार्टी में शामिल कराने की बात करते हैं तो कभी मुकेश सहनी को अपने साथ लाने के लिए सगुपा छोड़ते हैं। उसी तरह अब राजद के अंदर भी दो धड़े स्पष्ट तरीके से दिखाई पड़ रहे हैं। ये सरकार के अंदर और सरकार के बाहर की बात नहीं है, एक पार्टी विशेष की बात है। जैसे ही कार्यकारिणी की बैठक होगी उसके बाद राष्ट्रीय जनता दल में एक विस्फोटक स्थिति पैदा हो सकती है। और बिहार में अभी चुनाव तो नहीं होने हैं, लेकिन आगे के चुनाव की तैयारी चल रही है। नीतीश कुमार की भी नज़र राष्ट्रीय जनता दल के ऊपर है। वो देख रहे हैं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी धीरे-धीरे नीतीश कुमार के ऊपर हावी हो रही है, उस स्थिति में नीतीश कुमार को लगता है कि अगर राष्ट्रीय जनता दल कमजोर होती है तो उसके बाद राजद के एक धड़े के साथ जदयू का समझौता हो सकता है और ऐसी स्थिति में उसे भारतीय जनता पार्टी के साथ की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो राजद के टूटने के ऊपर एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की निगाह है तो दूसरे तरफ नीतीश कुमार की जदयू की निगाह है। लेकिन इस बीच Lalu Yadav का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा है, उससे राजद के अंदर भी कानाफूसी तेज हो गई है। राजद के नेता इस बात से चिंतित हैं कि कभी भी किसी भी समय राजद के अंदर एक बड़ा विस्फोट हो सकता है और उस समय सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन की स्थिति उन नेताओं की होती है जो न किसी गुट को समर्थन कर रहे हैं और न ही किसी का विरोध कर रहे हैं। उन नेताओं के लिए एक मुश्किल की घड़ी हो जाती है और यही कंफ्यूजन में राष्ट्रीय जनता दल बिहार में वेट एंड वॉच की नीति में लगी हुई है कि जब भी एक बड़ा विस्फोट होगा तो उसके साथ ही बिहार की राजनीति में फिर से हलचल शुरू हो जाएगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।